नमस्कार साथियों, बीबीटी चैनल में आपका स्वागत है। आजमगढ़ उपचुनाव गर्मी के साथ साथ चुनाव की गर्मी में भी बदलता जा रहा है। समाजवादी पार्टी, भारतीय जनता पार्टी, बहुजन समाज पार्टी तीनों प्रत्याशियों ने अभी से ताकत लगाना शुरू कर दिया है। एक तरफ जहां सभी तीनों दलों के ये प्रत्याशी जिनके बीच मुकाबला है, चुनाव प्रचार में अलग अलग क्षेत्रों में जनसंपर्क में व्यस्त हैं, वहीं समाजवादी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी के तमाम वरिष्ठ नेता धीरे धीरे अब आजमगढ़ में आने लगे हैं और यहाँ कैंप करने लगे हैं। भारतीय जनता पार्टी के कई मिनिस्टर पिछले दो दिन से आते जा रहे हैं और यहाँ आके आजमगढ़ में डेरा डंगा जमा रहे हैं, चुनाव प्रचार में लग गए हैं। कुछ स्थानों पे इन लोगों ने जनसंपर्क भी शुरू कर दिया है। इसी प्रकार समाजवादी पार्टी के बड़े नेता, विभिन्न जातियों के प्रतिष्ठित नेता आजमगढ़ आके समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी धर्मेंद्र यादव के समर्थन में डोर टू डोर जाके उन्हें जिताने के लिए काफ़ी प्रयत्नशील हैं। समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी धर्मेंद्र यादव ने आज गोपालपुर विधानसभा क्षेत्र में काफ़ी प्रचार किया। आज इसी इलाके में ये व्यस्त रहे। जहां भी धर्मेंद्र यादव जा रहे हैं वहां पे समाजवादी पार्टी के समर्थकों और कार्यकर्ताओं में बेहद उत्साह मिल रहा है और खासकर धर्मेंद्र यादव को महिलाओं का, बुजुर्ग महिलाओं का आशीर्वाद मिल रहा है। कई स्थानों पे तो बुजुर्ग महिलाओं ने बेटे की तरह उन्हें दुलार देते हुए उनके सिर पे हाथ रख के चुनाव जीतने का आशीर्वाद दिया। ये तस्वीर भी आप देखेंगे तो इस प्रकार की तस्वीरें भी वायरल हो रही हैं। वहीं दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी दिनेश लाल यादव निरहुआ जहां जा रहे हैं, उनको समस्या का, व्यक्तिगत समस्या का एक पुलिंदा पकड़ा दिया जा रहा है। आप सत्ता दल के प्रत्याशी हो, आप यह समस्या मेरा समाधान करो। अब तत्काल क्षेत्र में फोन घुमाते हैं, लेकिन अभी तक जो सूचना है कि जो समस्याएं उनके सामने रखी गई हैं तो वह तत्काल उसका निराकरण नहीं हो पाता है, उसकी परसेंटेज बहुत कम है। तीसरी तरफ बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी शाह आलम गुड्डू जमाली का प्रचार भी धीरे धीरे कुछ आगे बढ़ रहा है। बहुजन समाज पार्टी का जो तरीका सलीका है वह सबसे पहली ताकत दलित वोटों पे लगाती है और खासकर चमार वोटों पे उनके कार्यकर्ता स्थान स्थान पे लगे हुए हैं। बहुजन समाज पार्टी भले लिस्ट जारी कर चुकी है अपने स्टार प्रचारकों की, लेकिन सभी जानते हैं कि बहुजन समाज पार्टी में कोई स्टार नहीं है, सिर्फ एक ही स्टार है, वो है बहन मायावती जी। तो इसलिए बहुजन समाज पार्टी भी अपने हिसाब से जैसे वो चुनाव लड़ती रही है वो चल रही है। लेकिन अभी तक की स्थिति आप देखें तो उत्साह से लबरेज समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता और समर्थक हैं। समाजवादी पार्टी का झंडा जहां भी आप जाइए दिखाई दे रहा है। समाजवादी पार्टी के वर्कर्स उत्साहित हैं। इसके पीछे कारण यह भी है कि आजमगढ़ की सभी विधानसभा सीट पे समाजवादी पार्टी के विधायक पहले से मौजूद हैं। तो इस कारण से आजमगढ़ के इस उपचुनाव में समाजवादी पार्टी का डंका बज रहा है। और यही कारण है कि यहाँ से माननीय अखिलेश यादव जी भारी वोटों से जीते थे। उनके पहले आदरणीय मुलायम सिंह यादव जी भी बहुत ज़्यादा वोट से जीते थे। और यही क्रम तीसरी बार धर्मेंद्र यादव दोहराने जा रहे हैं। इनके भी जीत का अंतर काफ़ी ही होगा। अभी लग रहा होगा आपको कि ये अतिशयोक्ति है, लेकिन ज़मीनी हकीकत यही है। बस साथियों, इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। हमारे चैनल पे मेहमान हैं, फर्स्ट टाइम आए हैं, सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिएगा। हम इस प्रकार का वीडियो बनाते रहते हैं। आजमगढ़ उपचुनाव की खबर के लिए हमारे चैनल पे विजिट अवश्य करते रहिए। Thank you, thank you very much.